युवा बल्लेबाज रिशब पंत के 85 और श्रेस अयर के 52 रन की उप्योगी पारियों के दम पर दिल्ली डियर डेविल्स ने RCB की खिलाफ 174 रनों का मजबूत स्कोर बना लिया पंत ने 48 गेंदों पर 4 चौके और 7 चौके लगाए अयर ने 31 गेंदों पर 4 चौके और 3 चौके उड़ाए राहुल तेवतिया ने 9 गेंदों पर 3 चौकों की मदद से नाबाद 13 रन बनाए अयर 31 गेंदों पर 52 रन और पंत 48 गेंदों पर 85 रन ने तीसरे विकेट के लिए 85 रन की साज़धारी की दिल्ली का स्कोर 15 ओवर के बाद 3 विकेट पर 1 और 3 रन था लेकिन पंत की तुफानी बल्लेबाजी से उसने अंतिम 5 ओवर में 71 रन बनाए पंत ने राहुल तेवतिया नाबाद 13 के साथ चौथे विकेट के लिए 65 रन जोड़े पंत ने अपनी पारी में 64 और साथ चपके लगाए RCB की तरफ से योजवेंद्र चायल सबसे सक्फल गेंद बाज रहे उन्होंने 22 रन देकर 3 विकेट लिए डेली रड़ देविल्स की शुरुआत बेहत खराब रही दोनों ओपनिंग बलेबाज कप्तान गौतम गंभीर 10 गेंदो पर 3 रन और जेसन रोया 16 गेंदो पर 5 रन जूज़ते नजर आए डेली ने तेस रन के अंदर ही अपने दोनों उपनरों कप्तान गौतम गंभीर और जेसन रोया के विकेट भवा दिये आलम यह था कि पावर प्लेट चल रहा था और गेंदो पहली बार सीमा रेखा कि दर्शन 5 वे ओवर में किये पारी की 27 वे गेंद पर यह चोका अईयर ने लगाया गंभीर ने उमेश यादव की गेंद पर स्कॉयर लेग पर आसान कैच थमाया चहल ने जेसन रॉय को बोल किया पावर प्लेक के 6 वे ओवर में स्कोर 2 विकेट पर 28 रन था अईयर ने 9 वे ओवर की आखरी गेंद पर उमेश पर पारी का पहला चखका लगाया जिस से स्कोर 50 रन के पार पहुंचा अईयर ने 14 में ओवर के शुरू में वाशिंग टन सुन्दर पर लगातार 2 चखके जड़कर 29 गेंदों पर अपना अर्ध शतक पूरा किया उन्होंने हाला की इसी ओवर में शौर्ट थर्ड मैन पर क्याच थमा दिया अईयर ने अपनी पारी में 4 चौके और 3 चखके लगाए